Hello friends, welcome to Unacademy learning app. Welcome to Unacademy learning app. और फ्रेंड्स, आज का हमारा जो सेशन रहेगा ये, इसमें मैं आप सबको एक प्लानिंग के साथ आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों ने CSIR दिसंबर दिसंबर 2021 के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। दिसंबर 2021 के लिए आप लोगों को किस प्लानिंग के साथ प्रिपरेशन करनी है, इसके ऊपर आज हम बात बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम है Keshav Gilotra और मुझे है चार साल का experience in the field of higher mathematics like CSIR NET, IIT JAM and GATE. मैं आप सबकी यहाँ पर हेल्प करूँगा कंसेप्ट बिल्डिंग में और हम सभी लोग सीखेंगे CSIR के जो क्वेश्चंस हैं उनको how to think without ink के कंसेप्ट के साथ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आप सबको Unacademy Subscription पर डेली लाइव क्लासेस मिलती हैं, टेस्ट सीरीज मिलते हैं, डाउट क्लियरिंग सेशन आप सभी को यहाँ पर अवेलेबल करवाए जाते हैं। आप सभी लोग अपने CSIR को क्रैक करने के सपने को साकार कर सकते हैं with me and with other top educators from the CSIR mathematical sciences. और आप लोगों को Unacademy Subscription पे या अनअकैडमी के अंदर आप लोगों को क्या क्या टर्म्स मिलती हैं, आप सभी को डेली लाइव क्लासेस मिलती हैं, डेली लाइव क्लासेस मिलती हैं जहां पर आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं हमारे से, अपने एजुकेटर्स के एजुकेटर के साथ थ्रू लाइव चैट सपोर्ट। और उसके बाद आप सभी लोग हमारे पोल का भी आंसर दे सकते हैं जो मैं हम आप लोगों के साथ पोलिंग करते हैं इसके अंदर अनअकैडमी के डॉट कॉम पे स्पेशल क्लास के अंदर, ठीक है। तो आप सभी को अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है आप सबके रिकॉर्डेड सेशन का भी और लाइव सेशन का भी। और आप सभी को डेली क्विज आप लोगों के साथ एनालिसिस की जाती है, test series with proper analysis. आप लोग अपनी डिटेल एनालिसिस कर सकते हैं, अपनी परफॉर्मेंस का डिटेल एनालिसिस जो है आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है। आप लोगों को अनअकैडमी लर्निंग ऐप को जो है वो इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों को अपनी कैटेगरी CSIR को फाइंड आउट करना है, मतलब सर्च करना है। जैसे ही CSIR NET, UGC NET आप लोगों के पास आएगा, इस प्लस प्लस आइकन पे टैप करके आपको वो ऐड कर लेना है अपने गोल्स के अंदर। और उसके बाद आप सभी लोग जो हैं गेट सब्सक्रिप्शन पे टैप करना। और मैं आप सबको सजेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग जो हैं thirteen thousand seven hundred fifty rupees की ट्वेल्व मंथ की सब्सक्रिप्शन को लें, ताकि ट्वेल्व मंथ में आप सभी लोग जो हैं अपने CSIR के दो एग्जाम को पास आउट कर पाए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। जैसे ही आप सभी लोग मेरा Referral Code अप्लाई करते हैं KESHAVSIR या KESHAVSIR टेन, आप सबको इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट अवेलेबल होगा। लेकिन जल्दी कर लेना, ये टेन परसेंट का जो सर डिस्काउंट है अब ये फाइव परसेंट का होने वाला है, तो आप लोगों को फाइव परसेंट का नुकसान ना हो, इस वजह से मैं आप लोगों को से आ, आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि आप सभी लोग जल्दी से जल्दी इसके बारे में जो है वो सब्सक्रिप्शन को ले लें। चलिए सिमिलरली आप सभी लोग यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बारे में भी जान लेते हैं। प्लस सब्सक्रिप्शन में आप सबको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ उनकी लाइव क्लासेस के पीडीएफ तो मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन अगर आप लोगों को पर्सनल कोचिंग चाहिए, कुछ और डाउट्स या डाउट क्लियरिंग सेशन आप लोगों को पर्सनलाइज चाहिए, या आप लोगों को स्टडी मटेरियल चाहिए, या आप लोगों को एसओपी और इंटरव्यू प्रिपरेशन के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, तो आप सभी लोग अनअकैडमी का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले ले, ले सकते हैं। और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन आप सबके पास जो ट्वेल्व मंथ का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है वो है twenty six thousand twenty six thousand. मैं आप सबको सजेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग जो हैं ट्वेल्व मंथ की ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड की जो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लें। लेकिन इसके लिए भी अगर आप सभी लोग मेरा Referral Code अप्लाई करते हैं KESHAVSIR10, तो आप लोगों को इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा। इंस्टेंट टेन परसेंट का जो डिस्काउंट है यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा। चलिए, और इसके बारे में आप सभी लोग तो जानते ही हैं, यह हमारा यूट्यूब पे लाइव आने का टाइम है। अनअकैडमी एक्सेलरेट आप सबके साथ अनअकैडमी एक स्कॉलरशिप टेस्ट यहाँ पर कंडक्ट करवा रही है, जहाँ पर आप सबको अनअकैडमी की सब्सक्रिप्शन के ऊपर जो है हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिल सकती है। तो वन टू टेन रैंक के लिए, वन टू टू रैंक के लिए हंड्रेड परसेंट है, थ्री टू टेन के लिए सेवेंटी फाइव परसेंट है, इलेवन टू थर्टी फाइव के लिए फिफ्टी परसेंट है और thirty six to hundred one zero five के लिए twenty five percent scholarship Unacademy जो है यहाँ पर प्रोवाइड कर रही है। Only for plus subscription, not for iconic. Only for plus subscription, not for iconic. आप लोग अनअकैडमी की अभ्यास टेस्ट सीरीज के साथ भी अपनी प्रिपरेशन को जो है वो फॉलो कर सकते हैं। और अभ्यास टेस्ट सीरीज को अनलॉक करने के लिए आप सभी लोग मेरा Referral Code अप्लाई कर सकते हैं KESHAVSIR ten. Keshav sir ten जैसे आप लोग अप्लाई करेंगे, K E S H A V S I R one zero जैसे आप लोग अप्लाई करेंगे, आप सबको यहाँ पर अवेलेबिलिटी हो जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर बात करते हैं एग्जाम स्कीम के ऊपर। सबसे पहले CSIR के बारे में, जो सा एग्जाम हम देने वाले हैं दिसंबर 2021 में, आप लोगों को उसके बारे में इंफॉर्मेशन तो पता होनी ही चाहिए। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ मैं अपने कंसेप्ट के साथ। आप सबके पास ये जो क्वेश्चन पेपर है ये तीन पार्ट्स में यहाँ पर अवेलेबल होता है, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी। पार्ट ए में जनरल एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस होते हैं, ये आप लोगों के लिए CSIR के हर पेपर में, मतलब हर सब्जेक्ट में ये सेम रहेंगे। और पार्ट बी जो हमारा mathematical sciences का क्वेश्चन आएगा, वहाँ से आप लोगों को मैथमेटिक्स के क्वेश्चन जो हैं वो अवेलेबल होंगे। सिमिलरली पार्ट सी भी आप लोगों के पास जो है मैथमेटिक्स के ही क्वेश्चन आप लोगों के पास अवेलेबल होंगे, लेकिन जनरल एप्टीट्यूड के आप सबके पास जो क्वेश्चन होते हैं वो ट्वेंटी क्वेश्चन आप लोगों के पास अवेलेबल होते हैं, जिन पे नंबरिंग होती है वन से लेकर ट्वेंटी तक। लेकिन आप लोगों को ट्वेंटी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने, आपको जो मैक्सिमम अटेंड करने हैं वो है फिफ्टीन क्वेश्चन आप लोगों को जो है वो मैक्सिमम अटेंड करने हैं। ठीक है, बढ़ते हैं। सिमिलरली mathematical sciences का पार्ट बी का जो क्वेश्चन है उसके अंदर आप लोगों के पास ओनली सिंगल करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल रहता है। इसकी जो नंबरिंग होती है वो ट्वेंटी वन से लेकर सिक्सटी तक फोर्टी क्वेश्चन आप लोगों के साथ पूछे जाते हैं और आप लोगों को इस फोर्टी में से ओनली एंड ओनली twenty five percent ही सॉरी ट्वेंटी फाइव जो क्वेश्चन है आप लोगों को वही अटेम्प्ट करने होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पर mathematical sciences के पार्ट सी के बारे में बात करते हैं, पार्ट सी में आप लोगों को मल्टी करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल होती है। मतलब अगर किसी क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए, बी और डी अगर करेक्ट है, आपने ए, बी और सी लगाया है तो आप लोग इसको ट्रू नहीं मानेंगे, तो आप लोगों को ए, बी और डी ही यहाँ पर जो है उसे करेक्टली यहाँ पर फिल करना होगा। चलिए आगे बात बढ़ते हैं। इन साठ में से आप लोगों को ओनली एंड ओनली बीस क्वेश्चन यहाँ पर अटेम्प्ट करने हैं। तो टोटल आप लोगों के पास अप्रॉक्सीमेट 400 मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ पर अवेलेबल होता है, जिसमें से आपको 200 का अटेम्प्ट करने की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो देख सकते हैं पंद्रह क्वेश्चन है और सेक्शन ए के लिए सही क्वेश्चन होने पे टू मार्क्स की अवेलेबिलिटी यहाँ पर होती है। तो आप सभी लोग टू मार्क्स इंटू फिफ्टीन तो थर्टी मार्क्स हो गए। सिमिलरली twenty five marks into three तो आप लोगों के पास सेवेंटी फाइव मार्क्स हो गए। Similarly twenty into four point seven five marks तो आप सबके पास नाइन्टी फाइव मार्क्स यहाँ पर अवेलेबल होते हैं। तो जैसे ही आप सभी लोग सेवेंटी फाइव, थर्टी और नाइन्टी फाइव को ऐड करते हैं तो टू हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन पेपर जो है आप लोगों को अटेम्प्ट करना होता है। और गनीमत की बात तो ये है टू हंड्रेड में से आप लोगों को सिर्फ वन ज़ीरो टेन प्लस आप लोगों को यहाँ पर अवेलेबल करवाने होते हैं। अप्रॉक्सीमेट वन ज़ीरो टेन आप लोगों को अपना जे आर एफ के लिए आप लोगों को अवेलेबल करवाने होते हैं। और मैं आप सबको बात बोलूँगा कि हंड्रेड प्लस आप लोगों को लेक्चररशिप के लिए अवेलेबल करवाने होते हैं। ये प्रीवियस ईयर एनालिसिस है, हर बार थोड़ा बहुत डिफरेंट होता रहता है, लेकिन अगर हम इसको आ, क्या कहते हैं सेफ जोन में लेके चलें तो सेफ जोन में आप सबके पास है one twenty plus four J R F, ये आप लोगों का सेफ जोन है, और one ten for lecturership, one ten for lecturership ये आप लोगों का सेफ जोन है। आप लोग किसी भी कैटेगरी से हो कोई मतलब नहीं पड़ता, आप लोगों का ये सेफ जोन है, जे आर एफ आप लोगों को मिल जाएगा। लेकिन एक और बात, सेक्शन बी और सेक्शन बी और ए के अंदर पार्ट ए और पार्ट बी को मैंने सेक्शन ए और सेक्शन बी बोल दिया है, तो पार्ट ए के अंदर आप लोगों के पास नेगेटिव मार्किंग भी है, twenty five percent of each wrong answer आप लोगों का डिडक्ट कर लिया जाएगा। Similarly twenty five percent of each wrong answer आप लोगों का डिडक्ट कर लिया जाएगा, मतलब इसका टू का ट्वेंटी फाइव परसेंट और सिमिलरली थ्री का ट्वेंटी फाइव परसेंट डिडक्ट कर लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ऑप्शन नंबर या पार्ट नंबर सी के अंदर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन इसके अंदर पार्शियल मार्किंग भी नहीं है। मैंने आप लोगों को अभी बताया, अगर किसी क्वेश्चन का जो आंसर है आप लोगों का करेक्ट आंसर है ए, बी और डी, और आप लोगों ने ए बी लगाया है या ए बी और सी लगाया है, तब भी ऑप्शन गलत है, तब भी ऑप्शन आप लोगों का गलत है, ठीक है। तो मतलब आंसर आप लोगों को मार्क्स नहीं मिलेंगे। अगर ए बी डी है तो you have to put the answer A B and D correctly, और इसके चारों ऑप्शन भी ट्रू हो सकते हैं, और इसमें सिंगल भी मिल सकता है आप लोगों को। ऐसा नहीं है कि इसमें से दो एक से ज़्यादा ही होंगे, सिंगल करेक्ट भी इसके अंदर डाल के 4.75 मार्क्स का क्वेश्चन आप लोगों को अवेलेबल करवा दिया जाता है। तो इस बात का हम लोगों ने ऑप्शन के साथ भी इसको साथ में रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर सिलेबस के ऊपर बात करते हैं। सिलेबस के ऊपर बात करते हैं। यहाँ पर इसके अंदर जो मेन टॉपिक है आप लोगों के सिलेबस के लिए, फर्स्ट है आप लोगों का रियल एनालिसिस, सेकंड है लीनियर अलजेब्रा। रियल एनालिसिस मैंने आप सबके साथ यूट्यूब अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के साथ मैंने अप्रॉक्सीमेटली 70% तक मैंने इसे डन कर दिया है। 70% तक इसका सिलेबस जो है वो डन हो चुका है अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर। हम लोग आप सबके साथ डेली लाइव आते हैं शाम को आठ बीस से लेके नौ बीस तक आप सबके साथ हम लोग जो है डेली लाइव आते हैं, तो आप सभी लोग वहाँ पर जो है मुझे फॉलो कर सकते हैं। Similarly linear algebra, linear algebra मैंने आप सबके साथ अनअकैडमी की स्पेशल क्लास के अंदर कंप्लीट करवा दिया है। आज अगर हम बात करें तो लेक्चर नंबर 21 का टाइम है आज शाम को चार से पाँच, शाम को चार से पाँच आप सबके साथ हम लोग अवेलेबल होते हैं स्पेशल क्लास के अंदर अनअकैडमी डॉट कॉम के अंदर। आप लोग केशव सर्च करेंगे, आप लोगों को अवेलेबिलिटी वहाँ पर हो जाएगी। अगली बात करते हैं यहाँ पर यूनिट नंबर टू के ऊपर। यूनिट नंबर टू में आप लोगों के पास आता है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस और एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा में आप सबके पास आता है group theory. Group theory similarly आप लोगों के पास आती है यहाँ पर रिंग थ्योरी, सिमिलरली आप लोगों के पास आती है F T field theory. Similarly this is the topology. ये आप लोगों के पास मेजर टॉपिक्स हैं, इनके सब टॉपिक्स भी अवेलेबल हैं। जैसे रियल एनालिसिस के अंदर है हमारे पास लगभग अप्रॉक्सीमेट आप लोग मान के चलें इलेवन टू ट्वेल्व चैप्टर्स है। फर्स्ट चैप्टर है sets and its property, second chapter है countability and uncountability, third chapter है आप लोगों के पास point set topology, fourth chapter है आप लोगों के पास sequence of real number, fifth chapter है सीरीज ऑफ रियल नंबर, और उसके बाद है फंक्शंस के ऊपर बातचीत है, उनके ग्राफ्स के ऊपर बातचीत है सेवन चैप्टर में। सिमिलरली हम लोग आगे बात करते हैं limit, continuity, differentiability, power series, Riemann integrable, uniform convergence, uniformly continuous function. तो ये सारी बातें हम लोग रियल एनालिसिस में अभी तक पढ़ रहे हैं। आप सभी लोग हमारे साथ यहाँ पर जो है वो ज्वाइन करके हमें इसके बारे में आप लोग अपना रियल एनालिसिस का सिलेबस मेरे साथ यहाँ पर कर सकते हैं। सिमिलरली आप लोगों के पास है टोपोलॉजी का एग्जाम रहता है, ये आप लोगों के पास है पूरा का पूरा प्योर पोर्शन। सिमिलरली आप लोगों के पास ये अप्लाइड पोर्शन भी यहाँ पर अवेलेबल रहता है, जो सबका फेवरेट रहता है। ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन हर स्टूडेंट का फेवरेट रहता है, मिठाई जैसे क्वेश्चन आते हैं, इसको उठाया और खा लिया, इतना ही सिंपल इसमें क्वेश्चन यहाँ पर अवेलेबल होते हैं। Ordinary differential equation, partial differential equation, numerical analysis आप लोगों को इसके बारे में यहाँ पर पता होना चाहिए। न्यूटन रैप्सन, न्यूटन रैप्सन के बारे में, न्यूटन फॉरवर्ड के बारे में, न्यूटन बैकवर्ड के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। ये सारी की सारी बातें हम लोग जो है न्यूमेरिकल एनालिसिस के अंदर पढ़ते हैं। जल्दी ही आप सबके साथ हम इसी अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर आप सबके पास ये सारा का सारा जो सिलेबस है आप लोगों को अवेलेबल करवा दिया जाएगा मेरे थ्रू और राहुल जैन सर के थ्रू। राहुल जैन सर भी आप लोगों के साथ यहाँ पर अवेलेबल हैं, तो आप सभी लोग राहुल जैन सर को और मुझे फॉलो करना मत भूलिएगा।
अगली बात करूँ अगर मैं यहाँ पर, तो आप लोगों के पास COV calculation of variation के ऊपर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों का कि इसको हमने कैसे सॉल्व करना है। सिमिलरली हमारे पास है यहाँ पर लीनियर इंटीग्रल इक्वेशन, जिसमें हम फ्रेडम इंटीग्रल इक्वेशन के बारे में बात करते हैं और उसके टाइप के बारे में बात करते हैं, कैसे हम किसी भी इंटीग्रल इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं। ये सारी जानकारी आप सबको यहाँ पर अवेलेबल होती है, ठीक है। और लास्ट बट not least यहाँ है आप लोगों के पास स्टैटिस्टिकल पोर्शन, तो स्टैट का जो ऑप्शन है वो आप लोगों के पास यहाँ पर अवेलेबल होता है। तो ये सारा का सारा टॉपिक आप लोगों के पास दिसंबर 2021 के लिए, डी 2021 के लिए आप लोगों के पास यहाँ पर अवेलेबल है। अब आप लोगों ने सिलेक्शन करना है कि कितने मार्क्स में आप लोगों को जो है वो रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो on an average previous year को ध्यान में रखते हुए मैं आप सबके साथ यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ इनके प्रीवियस ईयर एनालिसिस को। तो ये रहे आप लोगों के पास previous year analysis on your screen. तो ये रहे बेटा आप लोगों के पास प्रीवियस ईयर एनालिसिस और मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन के अगर हम बारे में बात करें तो रियल एनालिसिस आप सबके पास प्रीवियस ईयर एनालिसिस के अंदर से अगर मैं प्रीवियस ईयर के पिटारे से बात करूं तो आप लोगों के पास 60 टू 70 मार्क्स आप लोगों के पास real analysis on an average पूछी जाती है। ओके, अगर मैं लीनियर अलजबरा के बारे में बात करूं तो 50 टू 60 मार्क्स आप लोगों के पास लीनियर अलजबरा पूछा जाता है, लीनियर अलजबरा के बारे में पूछा जाता है, ठीक है। इन दोनों को अगर मैं मिला दूं तो 121 मार्क्स आप लोगों के यहीं पर ही कवर हो जाते हैं। मैं एक बार इन 200 में से अगर मैं बात करूं फॉर Uh, मैंने आप लोगों के पास अभी जेआरएफ के बारे में बात करी थी, सेफ जोन के बारे में, तो मैंने आप लोगों को बात करी थी 120 प्लस। सिमिलरली मैंने आप लोगों के पास जेआरएफ है, ये यहाँ पर एफ आना है, ये एफ है। सिमिलरली मैंने आप सबके साथ बात करी थी लेक्चररशिप के लिए, तो 110 प्लस जो है हम किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो हमें ये मार्क्स तो पक्का मिलेंगे ही मिलेंगे। अब बात आती है यहाँ पर कि हमारा जो सेक्शन वन है वही हमारा जो अभी तक यूनिट वन के बारे में बात हो रही है उसी से ही हमारा जो है 121 मार्क्स यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन 121 मार्क्स हर student full out of full नहीं ग्रैब कर सकता, तो हम यहाँ पर ऑन एन एवरेज को लेके चलेंगे, ठीक है। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, जिनको रियल समझ आ गया वो कॉम्प्लेक्स के अंदर ईजिली आसानी से फोड़ सकते हैं। Similarly topology and the expert algebra, आप लोगों के पास से 29 से लेके 38 मार्क्स तक के बीच में एक्सपर्ट अलजबरा पूछा जाता है, जिसमें ग्रुप थ्योरी एक मेजर पोर्शन को कवर करता है। ग्रुप थ्योरी एक मेजर पोर्शन को कवर करता है। तो जिनको ग्रुप समझ आ गया, आप लोग मान के चलिए कि आप लोग इसमें से 20 मार्क्स तो आसानी से ग्रैब कर सकते हैं, इसमें से आप लोग 40 मार्क्स तो आसानी से ग्रैब कर सकते हैं, इसमें से आप लोग जो हैं 35 प्लस मार्क्स जो है आसानी से ग्रैब कर सकते हैं। तो हम जरा इसको 40, 35 और 20 मार्क्स को मैं यहाँ पर लिखूं और इसमें से आप सभी लोग जो हैं 50 प्लस 15 प्लस मार्क्स जो हैं आप लोग आसानी से इसको ग्रैब कर सकते हैं। हमारी चार यूनिट में से चार पॉइंट्स हमने यहाँ पर आसानी से आप सबके साथ यहाँ पर अवेलेबल करवा दिए।
लेकिन फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन से बच्चे इसको जो है 25 से लेके 22 मार्क्स या 22 से 25 मार्क्स इसके कहीं नहीं जाने देते। 22 से 25 मार्क्स बच्चे इसके कहीं नहीं जाने देते। प्रीवियस ईयर अगर हम CSIR के जो हमारे बैचेस अभी तक गए हैं, जितने बच्चों को मैंने आप सबके साथ थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स को मैं यहाँ पर जो है मेंटर कर चुका हूँ, तो अब मुझे पता है कि कौन कौन से स्टूडेंट्स कहाँ कहाँ से जो है यहाँ से स्कोर कर जाते हैं। Similarly partial differential equation 10 to 12 marks वो कहीं पर भी जाने नहीं देते। सिमिलरली इंटीग्रल इक्वेशन से, इंटीग्रल इक्वेशन से वो लोग भी 15 टू 18 मार्क्स कहीं पर भी निकलने नहीं देते। तो अगर मैं ऑन एन एवरेज के बारे में बात करूं कि उन्होंने 40 मार्क्स यहाँ पर लिए हैं, ये हमने ऑन एन एवरेज के बारे में एक मीन वैल्यू मैं यहाँ पर अवेलेबल करवा रहा हूँ, तो ये 75, 95 और ये 500, 110 मार्क्स आप लोगों के यहीं पर ही अवेलेबल होते हैं। उसके बाद ये आप लोगों के पास जो है फ्लक्चुएशन हर बार की होती है। और एक और बात मत भूलना कि पार्ट ए भी आप लोगों के पास है ट्वेंटी थर्टी मार्क्स का, पार्ट ए भी आप लोगों के पास है थर्टी मार्क्स का, तो थर्टी मार्क्स में से भी तो कुछ कुछ ले पाएंगे ना जी, बिल्कुल थर्टी मार्क्स का आप लोगों के पास पार्ट ए है। तो ऐसा नहीं है कि आप लोग पार्ट ए बिल्कुल ही छोड़ के आएंगे, कुछ ना कुछ तो वहां से भी स्कोर करेंगे। तो CSIR को क्रैक करना इतना भी मुश्किल नहीं है। इन कॉन्सेप्ट को आसानी से बिल्ड करने के लिए आप लोगों की हेल्प करूंगा मैं, Keshav Gilotra. तो आप सभी लोग जो है यहाँ पर इसके बारे में इंफॉर्मेशन जो है जल्दी से जल्दी जो आप लोगों को मैंने यहाँ पर शेयर करी है वो मैंने यहाँ पर आप लोगों के साथ अवेलेबल करवा दी है। अब चॉइस बेटा आपकी है, आप लोगों ने कौन से सिलेबस को अच्छे से पढ़ना है। देखिए मैं आप सबको बोलूँगा कि ये चार यूनिट जो है ना, real, linear algebra, abstract algebra, ordinary differential equation, partial differential equation, और हाँ ये चार पांच यूनिट जो है ना, इनको तो पक्का पकड़ के जाइएगा ही जाइएगा, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन ना जाए, इसके ऊपर मास्टरी कर लीजिए। हम लोग एमएससी मैथमेटिक्स हैं, हम लोगों को पता है कि किस अकॉर्डिंगली मास्टरी करी जाती है। अगर मुझे नहीं आ रहा होता तो किसी को भी नहीं आ रहा होता। ऐसी बात लेकर अपने साथ जो है सिलेबस को कंटिन्यू करें, सिलेबस को पढ़ना स्टार्ट करें। जो लोग अभी मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी है, आप लोग अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं हमारे ऑनलाइन कोर्स को लेकर, और उस कोर्स की जो डिटेल है मैं आप सबके साथ वीडियो के स्टार्टिंग में बता चुका हूँ। चलिए अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ जनरल कैटेगरी की कट ऑफ के बारे में, जनरल कैटेगरी की कट ऑफ के बारे में, तो मैं आप सबके साथ अभी ये तो प्रीवियस ईयर एनालिसिस है, एक फ्रेश कट ऑफ भी है मेरे पास यहाँ पर। This is our fresh cut off. तो मतलब अभी फ्रेश का मतलब है कि अभी जो हमारे पास जून 2022 का पेपर जो नवंबर में हुआ था उसकी ये कट ऑफ आप लोगों के पास अवेलेबल है। देख सकते हो ये नवंबर में यहाँ पर 26 नवंबर को आप लोगों का मैथमेटिक्स का पेपर हुआ था। और अगर मैं U R unreserved category general category की मैथमेटिकल साइंसेस के बारे में बात करूं तो mathematical sciences का जो आप लोगों का हाईलाइट मैं यहाँ पर ले लेता हूँ और हाईलाइट के अकॉर्डिंगली ये रहा हाईलाइटर। तो mathematical sciences की जो कट ऑफ है आप लोगों की 55% है, 55% है, परसेंट है, 200 का 55% आप लोग निकाल लीजिए, उतना आप लोगों के पास नेट की, नेट की और सॉरी जेआरएफ की है, ये जेआरएफ के बारे में यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। जेआरएफ के बारे में, जूनियर रिसर्च, रिसर्च फेलोशिप के बारे में, तो आप लोगों को 57% आप लोगों को मार्क्स जो हैं जनरल कैटेगरी को अवेलेबल करवाने थे। सिमिलरली फॉर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी 51.38% आप लोगों को जो है पिछली बारी यहाँ पर मार्क्स अगर, अगर आप लोगों के हैं तो आप लोगों को जेआरएफ मिल जाता है। Similarly for OBC and SC category आप लोगों के पास भी देख सकते हो 50%, 40% और एसटी के लिए तो 30% है यहाँ पर अवेलेबल। तो आप लोगों को पता है कि किस अकॉर्डिंगली प्रिपरेशन करनी है, अपनी कैटेगरी को ध्यान में रखते हुए सिलेबस कम पढ़ना है लेकिन सॉलिड पढ़ना है, क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए हम लोग फोड़ देंगे, ऐसी अपने आप में कॉन्फिडेंस रखना है लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस नहीं रखना। मैं क्या कह रहा हूँ, अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए। सिमिलरली फॉर आप लोगों के पास लेक्चररशिप या असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आप लोगों के पास अनरिजर्व कैटेगरी के लिए अवेलेबल है 51.3% आप लोगों की mathematical sciences की जो है यहाँ पर कट ऑफ के बारे में मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ mathematical sciences की। तो ये सारी की सारी मैंने आप सबके साथ ही येलो कर दी है, तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि अगर हम लेक्चररशिप के बारे में बात करते हैं तो 51.383% आप लोगों के पास यहाँ पर अवेलेबल है for general category, for EWS 46%, for OBC 45%, for ST 33.22%, similarly SC category 36.22% और एसटी कैटेगरी के लिए है 27% आप लोगों को जो है मार्क्स यहाँ पर स्कोर करने हैं। और अगर मैं सिमिलरली यहाँ पर अगर मैं जनरल कैटेगरी की कट ऑफ के बारे में बात करूँ जो हमारे पास लास्ट ईयर में आई है, तो आप लोग देख सकते हो ऑन एन एवरेज के बारे में अगर हम बात करें, ऑन एन एवरेज आप लोगों के साथ बात करें तो यहाँ पर है दिसंबर 2019 की जो कट ऑफ के बारे में बात हुई थी वो है जेआरएफ के लिए 53.63%, 53.63% for general category and the lecturership 48%। तो मतलब ऑन एन एवरेज इसी के नेबरहुड में यहाँ पर जो है आप लोगों के पास कट ऑफ अवेलेबल है। इसीलिए तो मैंने आप सबको जो है ग्रीन जोन के बारे में बात करूं, अगर मैं ग्रीन जोन या फिर आप लोग इसको बोल सकते हैं कि सेफ जोन अगर मैं बात करूं तो अगर आप लोगों का सेफ जोन है जेआरएफ के लिए तो जेआरएफ के लिए सेफ जोन आप लोगों का 120 मार्क्स प्लस आप लोग जेआरएफ अगर स्कोर करते हैं तो आप लोग किसी भी कैटेगरी के हैं, कंफर्म जेआरएफ है। सिमिलरली आप लोगों के पास लेक्चररशिप के बारे में बात करूं तो लेक्चररशिप भी आप लोगों के पास 110 प्लस आप लोगों के पास लेक्चररशिप अवेलेबल है। तो आप लोग किसी भी कैटेगरी से हो आप लोग इसको आसानी से क्रैक कर सकते हैं। बस आप लोगों को इस प्रिपरेशन के ऊपर ध्यान देना है कि आप लोगों को किस अकॉर्डिंगली अपनी प्रिपरेशन करनी है, कौन सा सब्जेक्ट जो है आप लोगों को यहाँ पर चूज करना है। As a mentor, as a educator, as a faculty of this academy, मैं आप सबको जो है ये इसके बारे में फुल इन्फॉर्मेशन देनी मेरी ड्यूटी थी, लेकिन बेटा चॉइस आपकी है, आप लोगों को यहाँ पर खुद सिलेक्ट करना है कि हमें क्या चीज़ यहाँ पर हमें पढ़नी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप आप सबको ये जो प्रिपरेशन प्लानिंग है आप लोगों को जो मैंने यहाँ पर आप लोगों के साथ डिस्कस करी है ये आप लोगों को समझ आ गई होगी। और जो इसके बारे में डिटेल्ड पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए सिलेबस की, तो CSIR की ऑफिशियल वेबसाइट पर सिलेबस के डिटेल्ड पीडीएफ वहाँ पर अवेलेबल है। आप लोग आसानी से जाके उन टॉपिक्स को जो है, इन टॉपिक्स के जो मैंने आप सबके साथ बात करी है, इन टॉपिक्स के, इन टॉपिक्स के भी आगे सब टॉपिक्स हैं, जैसे आप लोगों का वेक्टर स्पेस है, सब स्पेस है, डायमेंशन है, नलिटी है, इसके ऊपर बारे में बातचीत है, ग्रुप है, होमोमॉर्फिज्म है, सब ग्रुप है, साइलो है, इसके ऊपर बातचीत है, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन के अंदर एग्जैक्ट है, और उसके बाद ordinary differential equation with higher order है, लीनियर ऑर्डर है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है, ऐसी partial differential equation, heat wave के बारे में है, इंटीग्रल इक्वेशन के बारे में बात करें तो Fredholm integral equation and like this, इन सभी इंटीग्रल इक्वेशन के बारे में आप सबको पढ़ना है। तो ये बेटा आप लोगों की खुद का चॉइस है कि आप लोगों को किस सब्जेक्ट के साथ जाना चाहिए, किस टॉपिक के साथ जाना चाहिए, कि आप लोग जो हैं अपना सेफ जोन को तो बरकरार रख ही पाएँ। प्रीवियस ईयर एनालिसिस मैंने आप सबके साथ कर दिया है, कट ऑफ मैंने आप सबके साथ डिस्कस कर दी है। तो ये मेरी प्रिपरेशन प्लानिंग थी जो मैंने आप सबके साथ यहाँ पर जो है अवेलेबल करवाई है। ठीक है, लास्ट टाइम की भी मैंने आप सबके साथ जो है ये प्रिपरेशन प्लानिंग आप सबके साथ अवेलेबल करवा दी है। तो आई होप आप सबको जो है इसके बारे में इंफॉर्मेशन बहुत इजी वे में आप सबको यहाँ पर अवेलेबल होंगी होंगी। तो इसी के साथ आप हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप सबके पास सबसे पहले पहुंचे। आप सभी लोग मुझे और राहुल जैन सर को फॉलो करना मत भूलिएगा, ताकि हम लोग जो हैं आप सबके साथ एक बेहतरीन तरीके से टीम वर्क के साथ आप लोगों के साथ जो है रियल एनालिसिस या CSIR के मैथमेटिकल साइंसेस का सिलेबस जो है वो डिलीवर कर पाएँ। तो इसी के साथ thank you friends, thank you so much for being with us. आप सभी लोगों को आई होप ये सेशन समझ आ गया होगा, प्रिपरेशन आप लोगों को पता चल गई होगी कि कौन-कौन से टॉपिक्स को आप लोगों को फॉलो करना है और कौन-कौन से टॉपिक्स को फॉलो नहीं करना है। तो इसी के साथ आप सभी का धन्यवाद, हमारे साथ इस हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Let's crack it.